गुट मॉर्निंग फ्रेंट्स हम लोग मॉर्निंग वक करने जा रहे हैं मैं और भावी मैं भावी के घर पे आई हूँ और मॉर्निंग वक करने जा रहे हूँ ओगेङू, सब्सक्राइब हर छो करण चाहिए, बहुत अच्छा मैसुस होता है, जब हम सुँवे सुवे मॉर्णिग पर जाते हैं, हम सब्सक्राइब करिए हैं, और उसके बाद हम पारख जाएंगे, और यह सहर है, आप देख सकते हैं, यहाँ पर कितने अच्छे अच्छे घर बने हुए हैं, एकदम हवेली टाइप में बने हुए हैं, तो जिसने जिन्दगी में कभी हवेली नहीं देखी हो, तो मैं आज आपको हवेली दिखा दूँगी, यह देखिए, कितनी प्यारी प्यारी हवेली बनी हुई हैं, बहुती स सुन्दर हवेली है जिनों ने जिन्दगी में हवेली कभी देखी न हो तो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं कि हवेली कैसी होती है यह देखिए इसे कहते हैं हवेली और भी मैं आपको दिखाऊंगी बने रही है वीडियो में यह देखिए मैं आपको दिखाती हूं आप सोच हवैली है एक बस थोड़ी ही दूर रह गया है और पारक आने ही वाला है तो यह देखिए यहां है पर यह Więca चाहर को सकते हैं आप बं सकते kita कि सकते हैं आप बहुती कुझ लेकि बहुत ही सुन्दर घर बने होते हैं अपकी आँखें जो है तरस जाएंगी ऐसे घर देखने को आपने कभी भी हवेली नहीं देखियो तो आप देख लीजिए मेरी वीडियो में इसे कहते हैं हवेली अब हम जा रहे हैं दूसरे पारक पहला पारक तो मैंने आप लोगों को दिखाई दिया है ये है औरिया का वाटर पार्क और ये है अक्षरधाम मंदिर औरिया का इसमें रात को फवारा चलता था रात को अभी जो है इसको बंद कर रखा है इसमें भराव करवाया है इसको दुबारा से बनाएंगे जैसे अक्षरधाम मंदिर में फवारा चलता है बिलकुल वैसा ही इस पारक में फवारा चलता है यहाँ पे फवारा लगाऊ था पहले अब जो हट गया है दुबारा से चालू होगा तब आप देखना बहुत सुन्दा लगता है यह पारक झालू होगा बहुत सुन्दा बहुत सुन्दा बहुत सुन्दा लगता है सुन्दा बहुत सुन्दा बहुत सुन्दा लगता है यह है भावी की किचन जिसमें भावी खाना बनाती है काम करती है यहां पर भावी की मम्मी नहा दोकर रेडी हो गई है और पूजा कर रहे हैं भगवान ऐसी मम्मी सब को दे तो यह देखिए फ्रेंड्स भावी जो है अपनी किचन में काम कर रहे हैं भाईया के लिए लंच बना रहे हैं भाईया स्कूल जा रहे है ना तो इसलिए वो लंच बना रहे है भाईया के लिए और उनकी मम्मी भी हेल्प करवा रहे हैं काम कर रहे हैं साथ में पूरी हेल्फ करवाती हैं उनकी मम्मी घर में जितना भी काम होता है ना पूरी हेल्फ करवाती हैं उनकी मम्मी